इस विडियो सत्र में आपका स्वागत है। इस सत्र में हम जिस विशे को कवर करने जा रही हैं, वह है मेंडलीव की आवर्त सारणी। मेंडलीव's periodic table। आए हम एक रूसी वेग्यानिक मेंडलीव की कहानी से शुरू करते हैं। जब वे तत्वों के वर्गी करन पर काम कर रहे थे, उन्होंने पाया कि समान गुण धर्मों वाले तत्व नियमित अंतराल पर होते हैं। इस अवलोकन के आधार पर मेंडलीव ने 1899 में एक आवर्त सिद्धान, periodic law बनाया। उन्होंने ये आवर्त सिद्धान, periodic law कैसे बनाया। रासायनिक गुण धर्मों के अंतरगत, मेंडलीव ने तत्वों के ओक्सिजन एवं हाइड्रोजन के साथ बनने वाले योगिकों पर अपना ध्यान के इंद्रित किया। उन्होंने ओक्सिजन एवं हाइड्रोजन का इसलिए चुनाव किया क्योंकि वे अत्यंतस सक्रिय हैं तधा अधिकान्ष तत्वों के साथ योगिक बनाते हैं। तत्व से बनने वाले हाइड्रोजन एवं उक्साइड के सूत्र को तत्वों के वर्गी करण के लिए मूल भूत गुणधर्म माना गया। फिर उन्होंने 63 काड लिए एवं प्रत्य काड पर अलग-अलग तत्वों के गुणधर्मों को लिखा। उन्होंने समान गुण धर्मों वाले तत्वों को अलग कर दिया तथा इन पत्तों को पिन लगा कर दिवार पर लटका दिया उन्होंने देखा कि अधिकांज तत्वों को आवर्त सारणी में स्थान मिल गया था तथा अपने पर्मानु द्रव्यमान के आरोही क्रम में ये तत्व व्यवस्थित हो गए। ये भी देखा गया कि समान भौतिक एवं रासायनिक गुर्ण धर्म वाले विभिन्न तत्व एक निश्चित अंतराल के बाद फेर आ जाते हैं। इसी आधार पर मेंडलिफ ने आवर्त सारणी बनाई जिसका सिध्धान्त है तत्वों के गुर्ण धर्म उनके पर्मानु द्रव्यमान का आवर्त फलन होते हैं। मेंडलिफ की आवर्त सारणी में उर्ध्व स्तंभ को ग्रूप, समूह तथा छैतिज पंक्तियों को पीरियद आवर्त कहते हैं। मेंडलिफ की मूल आवर्त सारणी में छेक पीरियद, छैतिज पंक्तियां और आठ ग्रूप उर्ध्वा धर स्तंभ थे। आठ समूह में से पहले साथ समूह सामान्य तत्वों, नॉर्मल एलेमेंस के हैं और आठवा समूह संक्रमन तत्वों, ट्रांजिशन एलेमेंस का है उस समय नोबल गैसों का पता नहीं चला इसलिए मेंजलीफ की मूल आवर्त सारणी में नोबल गैसों का कोई समूह नहीं था आवर्त सारणी के प्रत्येक समुह के तत्व कई गुणों में एक दूसरे के समान है तत्वों के गुण समान अंतराल पर दोहराय जाते हैं अब हम इस प्रकार के वर्गी करण की दो मुख्य विशेष्टाओं का वर्णन करेंगे एक अधिक्तम स्तत्वों को उनके पर्मानू द्रव्यमान के बढ़ते क्रम में व्यवस्थित किया जाता है दो तत्वों के समुह में समान गुण धर्म होते हैं अब हम मेंडलीव की आवर्त सारणी की उपलब्धियों पर चर्चा करेंगे इससे कुछ ऐसे तत्वों के अस्तित्व का अनुमान किया गया जो उस समय तक ग्यात नहीं थे मेंडलीव ने अपनी आवर्त सारणी में कुछ रिक्त स्थानों को छोड़ दिया इन रिक्त स्थानों को दोश के रूप में देखने के बजाए मेंडिलिफ ने द्रड़ता पूर्वक कुछ ऐसे तत्वों के अस्तित्व का अनुमान किया जो उस समय तक ग्याद नहीं थे इनका नामकरण उन्होंने उसी समू में उससे पहले आने वाले तत्व के नाम में एका संस्क्रित शब्द उपसर्ग लगा कर किया जैसे बाद में ग्याद होने वाले स्कांडियम, गैलियम, जमेनियम के गुणधर्म क्रमशह, एका पोरोन, एका अलुमीनियम तथा एको सिलिकॉन के समान थे मेंडलीफ द्वारा अनुमानित, एका अलुमीनियम तथा बाद में ग्यात क्यालियम के गुण धर्म को इस सारणी में सूची बद्ध किया गया इससे मेंडलीफ की आवर्त सारणी की परिशुद्धता तथा उप्योगिता के ठोस प्रमाण मिल गए इसके अलावा मेंडलीफ के अनुमान की असाधारन सफलता के कारण रसायनग्यों ने उनकी आवर्त सारणी को न केवल स्वीकार किया अपितु उनको इस सिध्धान्त की अवधारना का स्रिजग भी माना उतकृष्ट गैसों जैसे हीलियम, नियोन, एवं आरगोन का पहले भी कई संदर्ब में उलेक किया गया इन गैसों का पता देर से चला क्योंकि ये अक्रिय हैं तथा बायू मंडल में इनकी मात्रा बहुत कम है मेंडलिफ की आवर्त सारणी की एक विशेष्टा ये भी थी कि जब इन गैसों का पता चला तब पिछली व्यवस्था को छेड़े बिना ही इन्हें नए समूह में रखा जा सका आईए, अब हम मेंडलिफ के वर्गी करण की सीमाओं पर चर्चा करें हाइडरोजन का इलेक्ट्रोनिक विन्यास क्षार धातूँ से मिलता है क्षार धातूँ की भाती हाइडरोजन भी हैलोजन, ओक्सिजन एवं सलफर के साथ एक जैसे सूत्र वाले योगिक बनाता है जैसा आप इस उदाहरण में देख सकते हैं दूसरी ओर हालोजन की भाती हाइडरोजन भी दूई परमानुक अनू के रूप में पाया जाता है और धातूँ एवं अधातूँ के साथ सहसयोजक योगिक बनाता है निश्चित रूप से आवर्त सारणी में हाइडरोजन को नियत स्थान नहीं दिया जा सकता है ये मैंडलिफ की आवर्त सारणी की पहली कमी थी वो अपनी सारणी में हाइडरोजन को उचित स्थान नहीं दे पाये मैंडलिफ के तत्व के आवर्त वर्की करण तयार होने के परियापत समय बाद समस्थानिकों का पता चला हम जानते हैं कि किसी तत्व के समस्थानिकों के रासायनिक गुर्ण धर्म समान होते हैं लेकिन उनके परमानों द्रव्यमान भिन्न भिन्न होते हैं इस प्रकार सभी तत्व के समस्थानिक मेंडलिफ के आवर्त नियम के लिए एक चुनौती थी दूसरी समस्या ये थी कि एक तत्व से दूसरे तत्व की और बढ़ने पर परमानु द्रव्यमान नियम में तूप से नहीं बढ़ते इसलिए ये अनुमान लगाना कठिन हो गया कि दो तत्वों के बीच कितने तत्व खोजे जा सकते हैं विशेशकर जब हम भारी तत्वों पर विचार करते हैं तो कठिनाई आती है दोस्तों हमने इस विडियो में मेंडलीव की आवर्त सारणी मेंडलीव पिरियोडिक टेबल के बारे में अध्ययन किया अगली विडियो में हम आधुनिक आवर्त सारणी Modern Periodic Table के बारे में जानेंगे